Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज के ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ मैं अभी से। ये जो है मेरे दोनों बच्चे गए थे कहीं, वहाँ से आ चुके हैं। और ये देखिए हमारे आसपास का व्यू कितना सुंदर है। और हमारी जो है गेहूँ दिन पर दिन अब ग्रोथ कर रही है, क्योंकि अब हमारे को धूप थोड़ी ज़्यादा ज़्यादा लग रही है, क्योंकि दिन भी जो है अब लंबे हो रहे हैं। तो हमारे जो सिला होता था वो भी थोड़ा घट रहा है, क्योंकि सर्दियों के दो महीने जो है हमारा सिला थोड़ा ज़्यादा होता है, नवंबर और दिसंबर। फिर जनवरी से जो है हमारी धूप दिन में और शाम के टाइम, सुबह के टाइम और शाम के टाइम दोनों टाइम दो चार चार मिनट बढ़। एरिया और टाइगर जो है जा रहे हैं तेज पत्ता लाने, तो मैं आपको दिखाती हूँ। हमारे लोकल में इसको मीठे पातर बोलते हैं। तो ये दोनों जा रहे हैं तेज पत्ता लाने, यही लाएँगे क्लिप बना के फिर। और ये जो है रिया रास्ते से जा रही है। हमारे गाँव के जो है रास्ते बिल्कुल छोटे छोटे होते हैं और ये डॉगी इसके पीछे पीछे जा रहा है। हम घर के कोई भी बंदा कहीं भी चला जाए, खेत में जाए या कहीं ओरे परे जाए, तो डॉगी हमारे पीछे पीछे ही चलता है। और ये पेड़ों के बीच में जो है थोड़ा सा हमारा घर दिख रहा है। और ये देखिए कई प्रकार के पेड़ पौधे हैं, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और हमारे अभी धूप नहीं लगी है, सुबह का टाइम था, आठ साढ़े आठ बजे का टाइम था ये। हमारे लगती है धूप दस बजे, अभी थोड़ा बढ़ रही है तो दस बजे लग जाती है। और ये जा रही है रास्ते से और ये पहुंचने ही वाली है तेज पत्ता के पास। ये है तेज पत्ता और हमारी लैंग्वेज में इसको मीठे पत्ते बोलते हैं। हम जो लोकल में बोलते हैं इसको मीठे पत्ते बोलते हैं। इसको अगर खाने में तड़का लगाने के टाइम भी डालेंगे तो इससे अलग ही टेस्ट आता है। इसकी जो महक होती है उससे जो है बहुत अच्छी फीलिंग जो है आती है खाने से। तो ये देखिए आसपास का व्यू, कहीं धूप लग चुकी है, हमारे अभी नहीं लगी है। ये है खजरा, इसको मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया है। इससे झाड़ू वगैरह बनते हैं, मंजरिया भी बनती है, पंद बोलते हैं जिसको अपनी लोकल में, बिन्नू वगैरह।
तेज पत्ता दिखा रही बार बार। ये हमारा घर है पत, पेड़ों के बीच से जो है ढंग से दिख नहीं रहा है। दूसरी मंजिल जो है हमारी अनकम्प्लीट है, ये अभी तैयार नहीं हुई है। और ये देखिए साथ साथ में काफल के भी बहुत से पेड़ है हमारे यहाँ। और ये बीच में जंगलों के बीच में हमने अखरोट के भी लगाए हैं। इनके पत्ते वगैरह सारे झड़ चुके थे। और ये त्रिम्बल का छोटा सा पौधा था, इसको भी इसने कैप्चर कर लिया। और पेड़ों के बीच से देखिए धूप दूसरी जगह की कैसी अच्छी दिख रही है, बहुत ही अच्छी। घास हमने जंगल का काट लिया था, नीचे भी था एक अखरोट का। कुछ इस तरह का है ये। हमारे जो है रास्ते होते हैं बिल्कुल स्मॉल होते हैं। इसमें जो है गिलोय है, वो शायद से आपको अच्छे से दिख नहीं रही है। एक काफल है, देखिए काफल का है ये। आगे गिलोय भी है इसके आगे। ये देखिए, ये जो बेले वगैरह नीचे झूली हुई है, ये गिलोय की है, जिसको हम अपने लैंग्वेज में गुलचे बोलते हैं, गुलचे।
Rasse
अब मैंने ये तेज पत्ता अच्छे से वॉश कर लिया है और मैं अब इसके दो पत्ते जो है इसमें डालूँगी, ऐसे तोड़ तोड़ के चाय में। चाय जो है मैंने पहले रख दी थी और यह इसको लेने गई थी। हमारे यहाँ जो नज़दीक में थोड़ा सा जंगल है ना, इसमें कई प्रकार की ऐसी जड़ी बूटियाँ हैं जिनका नॉलेज हमारे को नहीं है, जिनका है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। और इससे जो है चाय में एक अलग ही टेस्ट आता है। आप बना के और चाय में इसको डाल के ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यही था मेरा आज का blog. Thank you so much.